दोस्तों, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में ऐसी कई फिल्में आई जो कि Unexpected हिट रही। कई बड़े बड़े बैनर की फिल्मों के बीच में ये फिल्में कब अचानक से कमाल दिखा जाती, यह कोई भी सोच नहीं सकता था। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं साल 1985 की उस फिल्म के बारे में जो कि बड़ी बड़ी फिल्मों के रिलीज़ के बाद भी दर्शकों पर अपना असर छोड़ने में कामयाब रही थी। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Bollywood Unboxing में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल Bollywood Unboxing पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम फिल्मों से जुड़ी अंदर की बातें आपके लिए लाते रहते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं साल 1985 के दिसंबर महीने की 13 तारीख के दिन रिलीज एक्शन एडवेंचर और romantic film adventure of Tarzan के बारे में। इस फिल्म को डायरेक्ट और प्रोड्यूस किया था मिथुन चक्रवर्ती को स्टार बनाने वाले डायरेक्टर सुभाष बब्बर यानी कि बी सुभाष ने। सुभाष बब्बर इस फिल्म से पहले मिथुन के साथ साल 1982 में डिस्को डांसर और साल 1984 में कसम पैदा करने वाले की जैसी फिल्में बना चुके थे। इस फिल्म एडवेंचर ऑफ टार्जन की स्टोरी और स्क्रीन प्ले लिखा था खुद सुभाष बब्बर ने और फिल्म के डायलॉग लिखे थे डॉक्टर राही मासूम रजा ने। दोस्तों, सबसे पहले आइए जान लेते हैं कि इस फिल्म को बनाने का ख्याल सुभाष बब्बर के मन में कैसे आया। दरअसल साल 1982 वाली फिल्म डिस्को डांसर और साल 1984 वाली फिल्म कसम पैदा करने वाले की सफलता के बाद मिथुन चक्रवर्ती एक बहुत बड़े स्टार बन गए थे। उस समय वे सबसे व्यस्त सितारा थे। तब सुभाष बब्बर ने उन्हें अपनी अगली फिल्म डांस डांस के लिए कांटेक्ट किया। मिथुन चक्रवर्ती ने उन्हें 6 से 7 महीने रुकने के लिए कहा ताकि इस समय में वे अपनी उन फिल्मों को पूरा कर सकें जो उन्होंने हाथ में ले रखी थी और सुभाष बब्बर को आने वाली फिल्म डांस डांस के लिए वे प्रॉपर तारीखें दे सकें। दोस्तों, सुभाष बब्बर इस बीच फ्री थे तो उनके मन में विचार आया कि क्यों ना इस खाली समय का यूज़ करके कोई और फिल्म बनाई जाए। तो दोस्तों, इसी तरह 23 नवंबर को उनकी पिछली फिल्म कसम पैदा करने वाले की रिलीज़ हुई और मिथुन से अगली फिल्म के लिए बात करके जल्दी ही इस फिल्म एडवेंचर ऑफ टार्जन को लॉन्च कर दिया गया। इस फिल्म का मुहूर्त 28 मार्च 1985 को हुआ था और इसे 9 महीने में बनाकर रिलीज़ कर दिया गया। दोस्तों, जब सुभाष बब्बर के मन में टार्जन the app man की स्टोरी को हिंदी में बनाने का विचार आया तो उन्होंने यह विचार अपने morning walk friend Rajendra Kumar यानी कि जुबली कुमार से शेयर किया। दरअसल राजेंद्र कुमार और सुभाष बब्बर अक्सर मॉर्निंग वॉक के लिए बीच पर जाया करते थे। राजेंद्र कुमार ने उनका विचार सुनकर उन्हें फटकार लगा दी कि दो बड़ी हिट फिल्में इंडस्ट्री को देने के बाद वे एक सी ग्रेड सब्जेक्ट आने वाली फिल्म के लिए क्यों चुन रहे हैं। कुछ दिन रुककर उन्हें मिथुन के साथ ही अगली आने वाली फिल्म डांस डांस स्टार्ट करनी चाहिए। लेकिन सुभाष बब्बर ने राजेंद्र कुमार को आश्वासन दिया कि वे इस सी ग्रेड सब्जेक्ट को ए ग्रेड में बदल कर दिखाएंगे। और जब फिल्म रिलीज हुई तो राजेंद्र कुमार को भी एहसास हुआ कि सुभाष बब्बर ने जैसा कहा था वैसा करके दिखाया। दोस्तों, इस फिल्म एडवेंचर ऑफ टार्जन के लिए पहली पसंद थे अभिनेता महेश आनंद, क्योंकि उस समय महेश आनंद जैसी पर्सनैलिटी इस इंडस्ट्री में किसी भी एक्टर की नहीं थी। साथ ही साथ महेश आनंद ने साल 1984 वाली फिल्म करिश्मा में अभिनय भी किया था और साल 1982 वाली कमल हासन और रीना रॉय वाली फिल्म सनम तेरी कसम के टाइटल सॉन्ग पर शानदार डांस भी किया था। महेश आनंद इस टार्जन वाले रोल के लिए फाइनल ही थे कि सुभाष बब्बर एक दिन पुणे गए, जहां उन्होंने कुश्ती की रिंग में हेमंत बिरजे को देखा। वे हेमंत बिरजे की पर्सनैलिटी से काफ़ी इंस्पायर्ड हुए और उन्हें फिल्म ऑफर कर दी।
दोस्तों, सुभाष बब्बर हालांकि इस रोल के लिए हमेशा से नया चेहरा चाहते थे और देव आनंद की डिस्कवरी एटली बरार ने भी इस फिल्म के लीड रोल के लिए ऑडिशन दिया था, लेकिन फाइनल हुए लास्ट में हेमंत बिरजे। जब हेमंत बिरजे को फिल्म साइन करने के बाद 3 महीनों के प्रशिक्षण के बाद कैमरे के सामने लाया गया तो वे बिल्कुल जंगल बॉय टार्जन की तरह लग रहे थे। दोस्तों, इस फिल्म के लिए हीरोइन के तौर पर सुभाष बब्बर ने अपनी पिछली फिल्म की हीरोइन सलमा आगा को ही फिल्म ऑफर की थी। उन्हें मालूम भी था कि सलमा आगा के टाइप की ये भूमिका नहीं है, लेकिन फॉर्मेलिटी के खातिर उन्होंने सलमा आगा को ऐसा कह दिया और सलमा आगा ने भी इनकार कर दिया। सलमा आगा के इनकार के बाद सुभाष ने ये रोल नीलम को ऑफर किया, लेकिन नीलम फिल्म में बिकनी नहीं पहनना चाहती थी तो उन्होंने मना कर दिया। किमी काटकर का नाम सुभाष बब्बर को उनके दोस्त डैनी डेंगजोपा ने सुझाया और उनसे मिलवाया भी सही, और किमी काटकर को सुभाष बब्बर ने फ़ोन करके फिल्म ऑफर भी की। जब किमी काटकर ने तुरंत ही फिल्म का टाइटल सुना और फिल्म की कहानी को बो डेरेक अभिनीत टार्जन the ape man से कंपेयर करने लगी। दोस्तों, किमी काटकर ने कुछ सोचने के बाद सुभाष बब्बर का ऑफर अस्वीकार कर दिया। सुभाष बब्बर ने भी गुस्से में फ़ोन पटक दिया और कुछ महीने बाद उन्होंने किमी काटकर को यह कहते हुए वापस बुलाया कि वे ये फिल्म बच्चों के लिए बना रहे हैं, फिल्म में अगर एक्सपोजर होगा तो वह मिनिमम होगा। तो दोस्तों, इस तरह इस फिल्म के लिए नई जोड़ी हेमंत बिरजे और किमी काटकर को कास्ट किया गया। इस तरह इस फिल्म के मुख्य और सहायक कलाकार थे हेमंत बिरजे, किमी काटकर, दिलीप ताहिल, ओम शिवपुरी, नरेंद्र नाथ, राजा दुग्गल, गौतम सरीन, सुधीर, हरबंस दर्शन, गोरिल्ला, रुपेश कुमार और जंगल में हंटिंग करते फिल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर खुद सुभाष बब्बर। दोस्तों, इस फिल्म की शूटिंग के पहले ही दिन सर्कस का टाइगर पिंजरे में कूदने के बजाय ऊंची बेंच पर चढ़ गया, जहां आगे किमी काटकर बैठी हुई थी। देखते ही देखते पूरा हॉल खाली हो गया। सौभाग्य यही रहा कि उस टाइगर ने किमी पर हमला नहीं किया और इस अनुभव से किमी काटकर का हौसला बढ़ा और वह पूरी फिल्म की शूटिंग सक्सेसफुली कर पाई। जब फिल्म की शूटिंग मधुमलाई में हो रही थी तब जंगली हाथियों का एक झुंड उनके रास्ते में आ गया था। जब फिल्म की यूनिट शूटिंग करती थी तब जंगल में कभी भी कोबरा रेंगते हुए निकल जाता था। ये नज़ारा किमी काटकर ने लाइफ में पहली बार देखा था। दोस्तों, इस फिल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर सुभाष बब्बर के साथ सबसे बड़ी समस्या थी किमी काटकर की माँ, जो कि शूटिंग के समय परमानेंट उनके साथ रहती थी। किमी काटकर की माँ 60 के दशक की पूर्व हिंदी फिल्म डांसर थी, जिनका नाम टीना मिस्क्विटा था। उन्हें टीना काटकर के नाम से भी जाना जाता था। किमी काटकर की मां ने फिल्म के बाद में मीडिया में फिल्म के डायरेक्टर सुभाष बब्बर की जमकर खिंचाई की। उन्होंने मीडिया में कहा कि किमी को उन सभी आउटफिट को पहनने के लिए धमकाया जाता था जो उसने फिल्म में पहने हैं। इसके जवाब में सुभाष बब्बर ने किमी और उसकी मां को पागल बताया। उन्होंने कहा कि वे पहले से ही रिवीलिंग आउटफिट के बारे में जानती थी। सुभाष बब्बर ने यह भी कहा कि वे किसी न्यू कमर पर ऐसे ही लाखों रुपए खर्च नहीं कर सकते। हालांकि यह फिल्म करना किमी काटकर के लिए एक मज़ेदार अनुभव रहा और पैच वर्क के दौरान उन्हें टॉपलेस सीन करना था और वे इसलिए परेशान थी कि उन्हें यह पहले नहीं बताया था। दरअसल किमी काटकर के अनुसार समस्या वहां शुरू हुई जब सुभाष बब्बर के brother in law Vinod Verma से उनकी झड़प हो गई।
विनोद ने किमी काटकर से कुछ छोटे कॉस्ट्यूम पहनने के लिए कहा था और किमी ने मना कर दिया। उसके बाद तो फिल्म की पूरी यूनिट ने ही किमी से बात करना बंद कर दिया। किमी काटकर ने यहाँ तक शिकायत की कि उन्हें खाना और पानी भी समय पर नहीं दिया जाता था। दोस्तों, इस फिल्म की रिलीज के कुछ ही महीनों पहले राज कपूर द्वारा डायरेक्टेड फिल्म राम तेरी गंगा मैली रिलीज हुई थी। उस फिल्म में मंदाकिनी के झरने में नहाने वाले सीन देखकर सुभाष बब्बर ने झरने के ही नीचे नहाते हुए किमी काटकर के कुछ सीन फिल्म में जोड़ने का फैसला किया था। किमी काटकर मना नहीं कर सकती थी क्योंकि अब फिल्म पूरी हो चुकी थी और अब जो भी सीन वो कर रही थी वो एडिशनल ही थे। दोस्तों, इस फिल्म के डायरेक्टर सुभाष बब्बर चाहते थे कि वे इस फिल्म को 3D में शूट करें। उन्होंने यह भी देखा कि रोमू सिप्पी 3-4 घंटे के शेड्यूल के लिए 3D camera किराए पर देते थे, लेकिन वहां पर निर्माताओं की लंबी लाइनें लगा करती थी। सुभाष बब्बर ये भी सोच रहे थे कि वे 3D के बिना यह फिल्म बना नहीं पाएंगे। वे फिल्म के डायलॉग राइटर डॉक्टर राही मासूम रजा के पास पहुंचे और कहा कि मैं ये प्रोजेक्ट बंद करने जा रहा हूं। लेकिन डॉक्टर राही मासूम रजा ने सुभाष बब्बर को आश्वासन दिया कि अगर वे ये फिल्म सिनेमास्कोप में भी बनाएंगे तो सब्जेक्ट ऐसा है कि फिल्म जरूर चलेगी। उन्होंने कहा कि इस फिल्म के लिए डिस्ट्रीब्यूटर से बात करो और जल्दी से जल्दी फिल्म बनाओ। दोस्तों, इस फिल्म के एक खास सीन के लिए हेमंत बिरजे को एक्शन डायरेक्टर और स्टंटमैन ने बुरी तरह से पीटा था। हेमंत बिरजे ने सुभाष बब्बर को अपनी पीठ की खरोंचे और चोट के निशान दिखाए और उन्हें बताया कि ऐसा इसलिए किया गया है ताकि सर्कस में उनकी कैद वास्तविक लगे। हेमंत बिरजे ने इस फिल्म के लिए इतनी मेहनत की थी कि उनकी मर्दाना फिजिक को देखकर यंग जनरेशन बहुत इंस्पायर्ड हुई और देश के युवा जिम को गंभीरता से लेने लगे। दोस्तों, यह फिल्म सक्सेसफुली 9 महीने में बनकर तैयार हो गई। ये वो दौर था जब डिस्ट्रीब्यूटर्स के पास वीडियो रील के जरिए पहुंचाए जाते थे। कहीं से फिल्म लीक हो गई और ट्रेंड में ज़बरदस्त हलचल मच गई, क्योंकि इस फिल्म का सब्जेक्ट बहुत ही अलग था। दोस्तों, इसी साल 1 जुलाई को राज कपूर की राम तेरी गंगा मैली रिलीज़ हुई और मनमोहन देसाई की मर्द नवंबर में रिलीज़ हुई और टार्जन दिसंबर में। इस साल ये तीनों फिल्में ही थी जो बड़ी हिट फिल्में थी। राम तेरी गंगा मैली और मर्द बड़े बजट की और बड़े बैनर की फिल्में थी, तो उनकी सफलता तो किसी भी कीमत पर निश्चित थी। उनकी सफलता से किसी को भी आश्चर्य नहीं था। लेकिन दो नए कलाकारों को लेकर अलग सब्जेक्ट पर बनी ये फिल्म सरप्राइज हिट रही थी। दोस्तों, इस फिल्म की रिलीज़ के बाद तो हाल ये था कि जब भी बच्चे हेमंत बिरजे को उनकी बिल्डिंग में देखते थे तो वे टार्जन के पुकारने वाली आवाज़ निकालने लगते थे, जिससे कि उनकी पत्नी को एहसास हो जाता था कि हेमंत घर पर आ गए हैं। फिल्म एडवेंचर ऑफ टार्जन में गोरिल्ला नाम के फेमस अभिनेता आर मलिक का भी एक खास रोल था, जो कि एक कबीले का नेता होता है और फिल्म की हीरोइन किमी काटकर को उठाकर ले जाता है। उनकी इस भूमिका के लिए उन्हें काफ़ी पसंद किया गया और इसी तरह के उन्होंने बाद में कई रोल कई फिल्मों में निभाए। दोस्तों, इस फिल्म एडवेंचर ऑफ टार्जन का म्यूजिक दिया था सुभाष बब्बर के रेगुलर कंपोजर बप्पी लहरी ने। फिल्म के लिए गीत लिखे थे अनजान साहब ने और फिल्म के म्यूजिक एल्बम में कुल 6 गीत रखे गए थे।
इन गीतों में टार्जन my Tarzan, जिसे अलीशा चिनॉय ने गाया था, उसके दो वर्जन रखे गए थे। फिल्म के बाकी गीतों को अपनी अपनी आवाज़ें दी थी शेरोन प्रभाकर, विजय बेनेडिक्ट, बप्पी लहरी, उत्तरा केलकर ने। दोस्तों, एक गायिका के रूप में अलीशा चिनॉय को पहला ब्रेक इसी फिल्म से मिला था। इस फिल्म के उनके गीत को गाकर वे काफ़ी फेमस भी हो गई थी। इस फिल्म की रिलीज़ के बाद इंडियन न्यूज़पेपर ने हेमंत बिरजे को इंडियन टार्जन के रूप में फेमस कर दिया था और किमी काटकर को अपनी कामुक कैरेक्टर के चलते सेक्स साइरस का टैग दिला दिया था। दोस्तों, साल 1985 में भले ही कमाई के मामले में यह फिल्म 9वें नंबर पर रही हो, लेकिन इतनी बड़ी बड़ी फिल्मों के बीच यह एक सरप्राइज हिट फिल्म थी। साल 2008 में हेमंत बिरजे ने return of Tarzan film launch की थी। खुद टार्जन की भूमिका उन्होंने पूरी तरह से नए कलाकारों के साथ निभाई थी। फिल्म के कुछ हिस्से साउथ अफ्रीका के जंगल में शूट किए गए थे, लेकिन फिल्म किसी कारणवश आज तक रिलीज नहीं हो पाई। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और साथ साथ हमारे चैनल Bollywood Unboxing को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।